इतना पढ़ा विकात होता आपने कभी देखा है इस किताब के टाइटल के सिवा इस किताब के पढ़ने की आज तक किसी की हिम्मत नहीं हुई दरती से पास ठेकन ऑक्सिजन गायब हो गया तो हैस्टेक का आप विशिरी नाम क्या है कौनसा जानूर पानी को साड़े चार किलोमेटर दूर से सुंग लेता है किस चिछ की परचाई नहीं गिरती तो दोस्तो ऐसे ही अनबिलिवेब टूट जानने के लिए इस मज़ेदार वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखे तो च चल रही है लेकिन इसमें चौका देने वाली बात यह है कि आज तक किसी को भी पता नहीं चाला कि उस बेल को एनरजी कहां से मिलते है ठूट नमबर टू दोस्तो आपने तो बहुत सारी जिले देखी होगी पर क्या आपको पता है आस्टेलिया में लेक हीले राम की एक जिल प्रूत नमबर फोर दोस्तो हम अगर नर के पानी का यूज़ करके आइस क्यूब बनाते है तो आइस क्यूब हमें वाइट कलर का दिखेगा और हम अगर गरम पानी का यूज़ करके आइस क्यूब बनाते है तो आमें ट्रांसफरन दिखाई देगा प्रूत नमबर फाईव दोस्तो बहुत सालों पहले चिन हमारी इंडिया को तियान जू नाम से बुलाया करता था मिनिंग है हेवन याने के स्वर्ग पुरूत नमबर 6 दोस्तो कैनडा में स्थित हर्षन बे एक ऐसा एरिया है जहां गुरूत वाक्षन पुरूत्वी के बाकी जगों के मुकाबले कम है पुरूत नमबर 7 दोस्तो मैं अगर आपको पूछू जब हम आखे बंद करते है तो आपको आइंसर नियरबाय ब्लाकी होगा लेकिन दोस्तो हमारे आखे बंद होने पर आखो को आजेंगरा कलर दिखाई देता है जिसे ब्रेंड ग्रेवी का आ जाता है पुरूत नमबर 8 दोस्तो साइंटिपिक रिसर्च से ये पता चला है कि जो लोग लगबग रोज मसालेदा खाना काते है वो लोग पिका खाने वालों से चौधा प्रतिश यत लंबी उमर जेंगे ये चांज जादा रहते है पुरूत नमबर 9 हम इस साइन को हैस्टाग के नाम से पहचानते है लेकिन दोस्तो असल में इसका ऑफिशल नाम नहीं है जो हम जानते है बलकि इसका नाम वास्तव में अक्टो थौर्फ है पुरूत नमबर 10 दोस्तो अंदेरे के चलते थोड़ी रोष्णी में हम सब की परचाई दिखाई देने लगती है क्या आपको पता है आग की परचाई कभी नहीं गिरती पुरूत नमबर 11 दुनिया में सबसे बड़ी जेली फिश दा लायन मेन है जो की वेल मस्ली से भी बड़ी पाई गई है क्रूत नमबर 12 हम घर में क्या पकरा है इसकी स्मेल हम थोड़ी दूरी से महसूस कर सकते है पर हाती जो धर्ती का सबसे बड़ा जानवर है वो पानी की गन साड़े चार किलिमेटर दूर से सुंग लेता है क्रूत नमबर 13 दोस्तो हमारे हाथ पानी में ज़्यादा दर्तक रहने से हमारे हाथों के उंगलियों पर रिंकल्स आ जाता है ऐसा इसलिए होता है कि पानी के अंदर जो चीज होती है उस चीज को पकड़ने के लिए हमारे हाथों की ग्रीब मजबूत बैड सके प्रूत नमबर 14 दोस्तो हमारी पूरी बाड़ी में बलड है और पूरी बाड़ी में ऑक्सिजन बलड के द्वारा पहुचाया जाता है लेकिन दोस्तो हमारी बाड़ी में आग का कॉर्णिया एक ऐसा पाड है जिसमें ब्रड नहीं होता और यह पाड डारेक्ट हावा से अक्सिजन लेता है तो है ना दोस्तो कुछ अलग हमारी बाड़ी का अन्बिलेबर टूत दोस्तो हम कई सारी किताबे देखते हैं और पड़ते हैं लेकिन दोस्तो मैं आज आपको ऐसी बुक का नाम बताने जा रहा हूँ जिस किताब के सिर्फ 120 प्लैंक पेजिस है जिसके अंदर उस बुक की टाइटल के सिवा कुछ भी लिखा हुआ नहीं है और उस बुक का नाम है Everything Man, No About Woman प्रूत नमबर 16 इसर्च के नुसर हमारी बोड़ी सुबह के 3 और 4 बज़े के दर्मन कमज़ोर होती है और काफी केसेस में ये देखा गया है कि इस स्पिरेड में लोगों की मौद भी हुई है प्रूत नमबर 17 अगर पास सेकंड के लिए गायब हो गया तो सीमेट कॉंगरेट की हर बिल्डिंग दूल में बदल जाएगी दोस्तो आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, शेर और सब्स्राइब करना मत बूलिए जिससे यह आमारा आपके लिए नए नए वीडियो लाने का होसला बड़े प्रूत नमबर 19 दोस्तो हम अपनी सास रोक कर 4-5 मिनिट नहीं रश सकती पर बिच्चू ऐसा जीव है जो अपनी सास 6 दिन रोक कर जिंदा रह सकता है प्रूत नमबर 20 दोस्तो हम सबने ट्रापिक होते वोए तो देखाई है और कर फ्री होने में हमने 2-4 या 6 गंटे तक ट्रापिक फ्री होने का इंताजार भी किया होगा पर दोस्तो क्या आपको पता है आप तक दुनाय में सबसे बड़ी कर चायना के बिजिन सिटी में देखी गई है ये ट्राफिक की खास बात ये थी कि ये ट्राफिक 60 मारे स्लंबी थी और आकरा दिनों तक ये ट्राफिक बनी रही तुर्थ नंबर 21 दोस्तो दुन्या में बहुत सारे आच्छे रेजनक गूफा है और आप कई सारे लोगों ने देखी भी होगी लेकिन दोस्तो दुन्या में सबसे बड़ी गूफा वियतनाम में देखी गई है जिसका नाम हैंग सन डुंग है जोकी 200 मीटर उची है इसके बाजू में क्लाइमेट जंगल रिवर और क्लाउड्स है दोस्तो हमने इंसानों को तो पड़ा लिखा हुआ देखा है लेकिन आपने कभी पड़ा लिखा पक्षी देखा है तो दोस्तो दुन्या का सबसे पड़ा लिखा पक्षी पक नाम का तोता है जिसके डिक्ष्णरी में 1728 शब्द है ये तोता 1995 से गिनिस बूक आफ वर्ल में अपनी जगर बनाये हुआ है तुरुथ नमबर 23 दोस्तो हम आसमान में बादल देखते है तो क्या आप अंदागा सकते है एक सिंगल बादल का वजन कितना होता है तो मैं आपको बता दू कि एक बादल का वजन 1,000,000 पाउंस होता है तुरुथ नमबर 24 दोस्तो हम हावाई आसमान में देखकर सोचते होंगे कि यार हवाई जाज क्या आवरिज देता होगा हवाई जाज को कितना प्रेटल लगता होगा तो दोस्तो मैं आपका डाउट यहाँ पर क्लियर कर दू कि हवाई जाज को एक किलोमेटर उड़ने के लिए 12 लिटर प्रूथ नमबर 25 दोस्त दोस्तो हमें से कई लोग मैगी तो खाते ही होंगे लेकिन पूरी दुन्या में हर दिन 120 करोड मैगी के पैकेट्स खाये जाते हैं जितना समय आपने इस जानकरी को पढ़ने में लगाया उतने में लगबग 2000 मैगी के पैकेट्स खुल चोके होंगे प्रूथ नमबर 27 दोस्तो आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि बारकोड स्कैनर बारकोड के बीच के सपेदबाग को स्कैन करता है ना कि काली पट्टियों को प्रूथ नमबर 28 दोस्तो हम हमारा पर्सनल लेटा टेम्पूटर में हार्डिक्स में या प्रेंटरवी में सेव करके रखते हैं क्या दोस्तो आपने कभी इस बारे में सोचा है कि हमारा दिमाग पूरी जिंदगी में लगबग 10 लाग जीबेटा आपने अंदर स्टोर करता है प्रूथ नमबर 29 दोस्तो आपने लाल गुलाब देखा होगा और किसी को दिया भी होगा क्या आपने कभी काला गुलाब देखा है तो दोस्तो ये ब्लैक रोज टर्की में स्थीद हलफेती विलेज में नेचुरिल ली तरिके से खुद उखता है प्रूथ नमबर 13 दोस् जो आपको पसंद आई होगी दोस्तो आज के फैक्स कैसे लगे ये हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताए तो चलिए दोस्तो हम फिर मिलेंगे अगली इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए दोस्तो टेक केर एंड गुडबाई